हेलो दोस्तों, my dear friend, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों ये बजाज की सिटी सौ bs6 है मेरे पास में। इसके कुछ इलेक्ट्रिक पार्ट की लोकेशन बताएंगे आज हम और उन्हें मल्टीमीटर से चेक करके दिखाएंगे। तो ये होता है जिस पार्ट को मैं खोल रहा हूँ, इसको डीएसवी बोलते हैं, आईएसीवी बोलते हैं, आइडल कंट्रोल वाल्व। इसका काम होता है, ये इंजन टेम्परेचर के ज़रिए काम करता है। इसका काम ये होता है, जिस समय हमारी गाड़ी स्लो में खड़ी रहती है, आइडल में खड़ी रहती है, तो ये पेट्रोल के साथ में हवा को प्रदान करने का काम करता है। आपने देखा भी होगा, पहले इलेक्ट्रॉनिक चौक आती थी गाड़ियों के अंदर, तो जब हमारी गाड़ी ठंडी हो जाती थी वो चौक खुद ब खुद लग जाती थी। उसी तरह का ये काम करती है दोस्तों, आइडल कंट्रोल वाल्व। आईएसीवी भी बोल सकते हैं और डीएसवी भी बोल सकते हैं और स्टेपर मोटर भी बोल सकते हैं। जितने भी मैंने आपको नाम बताए हैं, ये सारी चीज़ें एक ही काम करती है, पर इनके गाड़ी के अनुसार नाम अलग-अलग रखे गए हैं, जो कंपनी ने अलग-अलग नाम दिए हैं इनको। अब हम इसको मल्टीमीटर से चेक करके देखेंगे एक बारी कि इसमें रीडिंग किस तरीके से और कितनी आनी चाहिए दोस्तों। तो ये मल्टीमीटर है। पहले सबसे पहले कोई भी आप चीज़ चेक करो रेजिस्टेंस के लिए, तो मल्टीमीटर को बिप पे सेट कर लो। बिप पे देखो मल्टीमीटर को, बिप पे वो अपनी वैल्यू बताता है। कोई भी चीज़ हो अपनी वैल्यू बता देता है, यानी कि उसकी वैल्यू कितनी है, लास्ट रेजिस्टेंस कितने तक उसकी आनी चाहिए, ये चीज़ बताता है। तो ये मैंने अब 200 ओम पे किया है मल्टीमीटर को, ये 58.1 दिखा रहा है, तो इतनी इसकी रेजिस्टेंस आनी चाहिए। अब देखते हैं हम TPS sensor, throttle position sensor. इसका काम क्या होता है दोस्तों, ये हमारी थ्रोटल को नाप के इश्यू को संकेत देता है कि इस समय हमारी थ्रोटल किस कंडीशन में है, गाड़ी को आगे पेट्रोल कितना पहुंचाना है, थ्रोटल के ज़रिए एयर कितनी पहुंच रही है, उस कंडीशन को ये इश्यू को संकेत पहुंचाता है और इश्यू फिर इंजेक्टर को संकेत पहुंचाता है कि आप अपने अंदर से पेट्रोल का इतना रिसाव कीजिए। इसके बाद ये होता है हमारा engine temperature sensor. Engine temperature sensor के ज़रिए काफ़ी चीज़ें हमारी गाड़ी के अंदर काम करती हैं, जैसे कि डीएसवी हो गया और हमारा टीपीएस हो गया।
जो थ्रोटल बॉडी में जितने भी लगे हुए हैं वो इंजन टेम्परेचर सेंसर से कनेक्टेड है। तो ये 200 ओम पे किया है, 20 के पे किया है मैंने मल्टीमीटर को इस समय, और इसकी रीडिंग आनी चाहिए 3000 से लेकर के 18000 तक। उसके बीच में कितनी भी रीडिंग आए तो यानी कि फिर ये ठीक है, ख़राब नहीं है। और मल्टीमीटर की आवाज़ भी आप देख पा रहे होंगे, अभी बिप पर है ये, तो बिप पर इस तरीके से इसके अंदर आनी चाहिए। अब ये चीज़ें आपने देख ली है दोस्तों। मेरा कहना केवल इतना है आप लोगों को कि जिस तरीके से आप और किसी कंपनी की गाड़ी की वीडियो देखते हैं सेंसर के बारे में और आपके पास दूसरी कंपनी की गाड़ी आ जाती है तो उसके भी सेंसर को आप एक बारी उसी तरीके से चेक करके देखिए जैसे आपको पहले नॉलेज मिली है दोस्तों। क्योंकि मैंने अक्सर इन गाड़ियों में देखा है कि सेंसर सभी में एक कंपनी के ही लगे हुए रहते हैं, काइन के, प्रीकॉल के, कॉन्टिनेंटल के, सभी के अंदर डिज़ाइन थोड़ा अलग अलग होता है, वरना कंपनी सेम ही रहती है और रजिस्टेंस भी लगभग सेम ही होता है इनका। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you दोस्तों।